आप हैं bihar samvaddata के साथ और मैं हूं मनोज चतुर्वेदी। जी हां, आज है शनिवार और हमेशा की तरह हम आज हाजिर हैं अपने साप्ताहिक कार्यक्रम क्या कहती हैं नेताओं की कुंडलियां। जी हां, हमने सम्राट चौधरी से लेकर नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव तक की कुंडली के बारे में आपको बताया, जो कि सटीक होते जा रही हैं। जी हां, हमारे ही ज्योतिषाचार्य श्री मिथिलेश ने कहा था कि तेजस्वी इस बार तो मुख्यमंत्री बन ही नहीं सकते, कोई चांसेज ही नहीं है, और हुआ यूं ही कुछ। आज हम जिस शख्सियत की कुंडली खंगालेंगे वो भी कोई कम बड़े इंसान नहीं है। जी हां, आनंद मोहन के बेटे हैं, शिवहर से विधायक हैं, पाला बदल के राजद से भाजपा में तो मत कहिए, लेकिन जदयू में निश्चित तौर पर चले गए। लेकिन क्या उनके इस पाला बदलने से उनका राजनीतिक भविष्य समाप्त हो जाएगा, या पिता के कंधे पर फिर बंदूक रखकर शिवहर की धरती पर दहाड़ेंगे? कुंडली आज हम उन्हीं की खंगालेंगे और हमारे साथ हमेशा की तरह हमारे ज्योतिषाचार्य श्री मिथिलेश हैं। मिथिलेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। पाला बदल के राजद से जदयू में आ गए, राजनीतिक भविष्य क्या स्थिर कर लिया अपना?
अब जो गूगल पर जो इनका जन्म का विवरण है उसके अनुसार इनकी वृश्चिक लग्न कुंडली है और मेष राशि है। अब वृश्चिक लग्न मंगल की जल तत्व राशि है। लग्न में ही सूर्य और बुध की स्थिति एक राजनीतिक क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में एक सफल करियर को दर्शा रही है। दसम भावस्थ बृहस्पति सूर्य की राशि में होना और बृहस्पति की चतुर्थ भाव पर दृष्टि और चतुर्थ भाव के स्वामी का अपने राशि में होना, ये दिखा रहा है कि जनता के बीच इनकी पकड़ अच्छी है, आगे भी रहेगी। एक मजबूत स्थिति है राजनीतिक क्षेत्र में। चंद्रमा का मंगल की राशि में होना और उस पर बृहस्पति की दृष्टि भी इनकी लोकप्रियता को दर्शाएगी। आगे आने वाले समय में ये जनता के बीच काफ़ी सर्वमान्य होने जा रहे हैं।
पिता की बदौलत, माँ की बदौलत, ना अपनी बदौलत।
अब ग्रह तो इन्हीं का है अपना, इनके ग्रह से जो हो रहा है तो ये इनके अपने जोग हैं कुंडली के। तो
लेकिन शिवहर की जनता बड़ी नाराज है, छोड़ के भाग गए।
अब तो राजनीति में तो वही अब उनकी स्थिति है तो समीकरण बनते बिगड़ते रहते हैं, लेकिन अभी वर्तमान में इनकी भाग्येश की महादशा चल रही है। भाग्य भाग्य स्वामी चंद्रमा है, तो बृहस्पति की दृष्टि है जो कि 2020 के बाद से आरंभ हुई है, तो 2030 तक की अवधि में तक चंद्रमा रहेगी। यह समय तो काफ़ी इनके लिए उत्तम है।
चंद्रमा का, चंद्रमा के कारण एकदम उत्तम समय है।
जी बिल्कुल,
कितने कितने समय तक, किस साल तक?
बिल्कुल 2030 तक तो है ही इस पर।
2030 तक, यानी कि 25 में चुनाव, अगला विधायक बन रहे हैं।
हाँ, उसके
आपने
संभावनाएं प्रबल है, प्रबल है।
संभावनाएं प्रबल है। क्षेत्र बदलेंगे क्या कुछ?
क्षेत्र बदलने की स्थिति तो नहीं दिख रही है, लेकिन संभावनाएं प्रबल है कि ये चुनकर पुनः आएंगे। संभव है कि सरकार में भी कुछ ही इनको कुछ पद प्राप्त हो, एक संभावना प्रबल है। सूर्य का लग्न में बुध के राशि के साथ में बैठना, बुध के साथ बैठना और बृहस्पति का सूर्य की राशि में बैठना एक अच्छे मजबूत
क्या बहुत जल्दी मिलने वाला है पद? बहुत जल्द ये तो बता दीजिए, मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है, उनके भी दिल में जरा।
संभावनाएं बहुत अच्छी है, मैं ये कह सकता हूँ, बहुत अच्छी संभावनाएं हैं, मतलब सरकार का अंग बन सकते हैं ये बहुत जल्द हो सकता है।
तो बहुत जल्द मंत्री भी बन सकते हैं, पद पाने की संभावना चंद्रमा बना रहे हैं। सोच लीजिए अब आप। माँ पिता का स्वास्थ्य।
नहीं, इनकी कुंडली से ये तो आ ही रहा कि पिता एक सम्मान व्यक्ति हैं, लग्न में ही सूर्य का मंगल की राशि में बैठना, एक प्रतिष्ठित पिता के पुत्र हैं ये, तो ये तो स्थिति है ही। माता भी चंद्रमा चूंकि पर भी बृहस्पति की दृष्टि है, मंगल की भी दृष्टि है, तो चंद्रमा भी एक अच्छी स्थिति में है, चंद्रमा की महादशा भी चल रही है, तो माता के बारे में भी दिखाई रहा कि माता भी सम्मान्य है, काफ़ी समाज में उनको प्रतिष्ठित लोग हैं,
माँ, अच्छा माता जरा सा इनकी कुंडली देख के क्या परख सकते हैं कि क्या माता भी इस बार चुनाव लड़ेंगी? हमारे पास जो खबरें आ रही हैं कि वैशाली से उम्मीदवार होंगी।
संभावनाएं अच्छी हैं। माता भी इनकी काफ़ी लोकप्रिय हैं, रहेंगी, क्योंकि चंद्रमा पर बृहस्पति की दृष्टि है और मंगल की भी दृष्टि है, तो दो दो शुभ ग्रह जब वहाँ पर अपनी दृष्टि डाल रहे हैं तो स्थिति तो बलवती है कि वो अच्छी उनकी लोकप्रियता बनी रहेगी आगे भी और चुन के आ सकते हैं।
यानी कि 2030 तक एकदम फाइनल है चेतन आनंद, क्योंकि चंद्रमा की दृष्टि उनकी कुंडली पर है। और जैसा कि हमने आपको बताया, हमारे ज्योतिषाचार्य श्री मिथिलेश ने जिसकी जिसकी कुंडली खंगाली और जो जो कहा है वो वास्तव में वो बातें सटीक हो रही हैं। करीब 6 महीने से इस कार्यक्रम को हम चला रहे हैं, इस सेगमेंट को लेके चल रहे हैं, और जिसकी कुंडली उन्होंने खंगाली है, सारे लोगों की कुंडली कमोवेश 90% से आप ऊपर कह लीजिए कि बातें सटीक हो रही हैं। आज चेतन आनंद की कुंडली इन्होंने खंगाल दी और कह दिया कि बस 2030 तक तो अवस्था ऐसी है कि इन्हें कोई डिगा ही नहीं सकता, और यहाँ तक हो सकता है कि कोई सरकार में पद पाए, तो सरकार में पद पाने का निश्चित तौर पर वही एक रास्ता है कि मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं, क्योंकि राजद से निकल के नीतीश जी के साथ जाकर जो बैठे हैं। यदि आपको भी अपनी कुंडली की जानकारी लेनी हो तो हमारे ज्योतिषाचार्य श्री मिथिलेश का नंबर हमारे स्क्रीन पर चल रहा है, आप उनको कॉल करके अपने पूरी कुंडली की जानकारी ले सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।
नमस्कार।